नमस्कार, मैं हूं शैली शर्मा और आप देख रहे हैं NJP haryana. आप कल से एक खबर सुन रहे हैं कि हरियाणा सरकार ने सेक्टरों और सभी आवासीय कॉलोनियों में चार मंजिला मकान बनाने की फिर से इजाजत दे दी है। राज्य सरकार का ये नियम हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण के सभी सेक्टरों व सभी रेगुलर आवासीय कॉलोनियों में लागू होगा। अब पहले की तरह stilt+4 यानी भूतल के साथ चार मंजिला मकान बना सकेंगे। दीनदयाल आवास योजना से जुड़ी कॉलोनियों और नए सेक्टरों में भूतल पार्किंग के साथ चार मंजिल निर्माण के लिए पड़ोसी की अनुमति लेने की जरूरत नहीं होगी। लेकिन पुराने सेक्टरों और कॉलोनियों में यदि आप स्टिल्ट पार्किंग के साथ चार मंजिला मकान बनाते हैं तो पड़ोसी की सहमति जरूरी होगी। पुरानी कॉलोनियों व सेक्टरों में केवल 10 मीटर चौड़ी सड़कों पर ही भूतल पार्किंग के साथ चार मंजिला मकान बनाने की इजाजत दी जाएगी। अगर आपका पड़ोसी सहमत नहीं होता है तो फिर छह फीट जगह छोड़कर चार मंजिला मकान भूतल पार्किंग के साथ बनाया जा सकेगा। हालांकि जो पड़ोसी stilt+4 के लिए अनुमति नहीं देंगे वह स्वयं भी आने वाले समय में stilt+4 का निर्माण नहीं कर सकेंगे। सरकार ने नियम इसलिए लागू किया है ताकि पड़ोसी उदारतापूर्वक अनुमति दे सके। कल 2 जुलाई को वित्त मंत्री jp dalal ने जैसे ही सेक्टरों व कॉलोनियों में भूतल पार्किंग के साथ चार मंजिल निर्माण की सशर्त अनुमति देने की घोषणा की, वैसे ही property bazar में भी हलचल तेज हो गई। यह माना जा रहा है कि अब गुरुग्राम में रेवाड़ी सहित हरियाणा के उन सभी शहरों की प्रॉपर्टी में तेजी आएगी जहां पर स्टिल्ट पार्किंग के साथ चार मंजिला निर्माण किया जा सकता है। कुछ अन्य कानून भी 2 जुलाई से लागू हो गए हैं। दीनदयाल आवास योजना की सभी कॉलोनियों में छोटे से छोटे प्लाट की भी प्रति फ्लोर रजिस्ट्री हो सकेगी, लेकिन पुराने सेक्टरों और कॉलोनियों में 180 वर्ग गज से अधिक के साइज पर ही फ्लोर की रजिस्ट्री हो पाएगी। हम ये बता देते हैं कि आपके आर्किटेक्ट के पास इन बातों की पूरी जानकारी है, आप उनसे मिलकर भी पूरी जानकारी ले सकते हैं। अगर किसी तरह की शंका हो तो आप जिला नगर योजनाकार यानी डीटीपी कार्यालय, नगर निगम, नगर परिषद व नगर पालिका कार्यालय से भी जानकारी ले सकते हैं। आप अपनी स्क्रीन पर विभिन्न समाचार पत्रों में इस संबंध में प्रकाशित खबरें भी देख सकते हैं। सब कुछ विस्तार से समझाया हुआ है। हम आपको यह भी बता देते हैं कि एक पक्ष सरकार के इस फैसले की यह कहकर आलोचना कर रहा है कि इससे एचएसवीपी के सेक्टरों में पेयजल आपूर्ति व सीवर जैसी समस्याएं बढ़ेगी, लेकिन यह कुतर्क है। अधिक लोगों का यह मानना है कि इससे अधिक से अधिक लोगों को आवासीय सुविधा उपलब्ध होगी। संयुक्त परिवार के लिए यह योजना वरदान बनेगी। सीवरेज व पानी की लाइनों का समय के साथ विस्तार किया जा सकता है। चलते चलते property bazar के विशेषज्ञ की बात, इनका यह मानना है कि सरकार के फैसले से उन प्लॉटों की कीमत में 5% से 15% तक कीमत बढ़ सकती है, जहां पर स्टिल्ट पार्किंग यानी भूतल पार्किंग के साथ चार मंजिला निर्माण संभव हो गया है। आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा। धन्यवाद।